हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी के मेरे चैनल the real study club में। दोस्तों आप सभी के लिए यह एक इंपॉर्टेंट वीडियो है exam start होने से पहले पहले। तो आपके एक दो डाउट हैं, बहुत इंपॉर्टेंट डाउट हैं, वो क्लियर करना बहुत ज़रूरी है मेरे लिए। और कुछ ऐसे पॉइंट है जो आपको बताऊंगा कि एग्ज़ाम के टाइम में क्या क्या दिक्कतें आएंगी, तो इन बातों का ज़रूर ध्यान रखना है। तो वीडियो दोस्तों शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखना, आपके जो डाउट हैं वो डाउट भी क्लियर करता हूँ और क्या दिक्कतें आएंगी वो भी क्लियर करता हूँ। और दोस्तों ये वीडियो तो मैं अभी डाल देता, एक दो घंटे पहले ही बना के डाल देता, बट एक टेंशन हो गई थी कि मेरे पे कॉपीराइट स्ट्राइक पड़ गई थी एक कि एज रिस्ट्रिक्टेड को लेके, क्योंकि मैंने कुछ ऐसा कंटेंट यूज़ कर लिया था कि जो अठारह साल के नीचे का नहीं था। तो पता नहीं क्या यूट्यूब ने स्ट्राइक मार दी, मुझे खुद अता अता पता नहीं है कि मैंने कौन सा कंटेंट यूज़ कर लिया जो अठारह साल के बच्चे नीचे नहीं देख सकते, क्योंकि एजुकेशनल चैनल है मेरा, तो इसमें मैं कहाँ से अठारह साल के नीचे के लिए कंटेंट यूज़ करूँगा गलत। तो पता नहीं क्या दिक्कत हो गई थी, तो इसी को लेके टेंशन हो गई थी मेरे को। तो मैंने उस टेंशन को दूर कर दिया, मैं कि अब हटाओ यार, जो भी हुआ हटाओ, आपको बस वीडियो देनी है, इन्फॉर्मेशन देनी है आपके लिए, आपके लिए काम करना है दोस्तों, बस बस आपका प्यार चाहिए, सपोर्ट चाहिए मेरे को बस दोस्तों, और कुछ नहीं। और अभी भी टेंशन में हूँ, टेंशन दूर नहीं हुई है, फिर भी मैं सोच रहा हूँ कि कल exam start है तो आपके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है बनानी। तो चलिए दोस्तों अब वीडियो स्टार्ट कर देते हैं, ज़्यादा बातें ना करते हुए। तो पहले आपके डाउट की बात कर लेते हैं, आपके डाउट क्या क्या हैं। एक जो आपका बहुत बड़ा डाउट है, क्योंकि कल फर्स्ट ईयर वाले बच्चों का एग्ज़ाम है, जो मॉर्निंग में बीए प्रोग्राम वाले बच्चे हैं तो उनका फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम हो रहा है, जो बैक का एग्ज़ाम होगा। और अभी तो बच्चे वो थर्ड ईयर में है, बट वो बैक का एग्ज़ाम देंगे फर्स्ट ईयर का। तो बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं सेमेस्टर और ईयर में, हमें फर्स्ट ईयर लिखना है या थर्ड ईयर लिखना है। तो देखिए दोस्तों, जिस ईयर का आप एग्ज़ाम दे रहे हो, यानी आप बैक का एग्ज़ाम दे रहे हो फर्स्ट ईयर का, तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ईयर ही लिखना है, चाहे आप थर्ड ईयर में हो अभी करंटली, बट आप फर्स्ट ईयर का बैक का एग्ज़ाम दे रहे हो तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ईयर ही लिखना है, तो और कुछ नहीं लिखना है यहाँ पे। अगर आप थर्ड ईयर में हो तो अभी यहाँ पे थर्ड ईयर मत लिख देना, यहाँ पे फर्स्ट ईयर ही लिखना है। अगर आप बैक का एग्ज़ाम दे रहे हो, जिस चीज़ का आप एग्ज़ाम दे रहे हो, अगर थर्ड ईयर का भी एग्ज़ाम दे रहे होगे तो यहाँ पे थर्ड ईयर लिखोगे, अगर फर्स्ट ईयर का दे रहे होगे तो फर्स्ट ईयर लिखोगे, और ऐसे ही अगर सेकंड ईयर का दे रहे होगे तो सेकंड ईयर लिखोगे, जिस चीज़ का एग्ज़ाम दे रहे होगे, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना। और एक और बात कि बच्चे यहाँ पे पूछ रहे हैं कि यहाँ पे क्वेश्चन लिखना ज़रूरी है, तो मैं दोस्तों पहले ही आपको क्लियर कर देता हूँ कि क्वेश्चन लिखना ज़रूरी नहीं है, आप सीधा आंसर लिख सकते हो। सीधा आंसर जो जौन सा भी आप आंसर देना चाह रहे हो वो सीधा आप आंसर लिखना स्टार्ट कर देना, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप सीधा आंसर लिख सकते हो। और इस चीज़ का भी ध्यान रखना, ये फर्स्ट ईयर आपको लिखना है कि अगर बैक का एग्ज़ाम है फर्स्ट ईयर का तो फर्स्ट ईयर ही लिखना है। और अब प्रॉब्लम की बात कर लेते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम आएंगी, तो इन बातों को भी सुनना बहुत ज़रूरी है आपको। और दिक्कत क्या आएगी आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने में, क्योंकि जैसे ही नौ बजेंगे वहाँ पे सर्वर पे एरर आने स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि बहुत से बच्चे क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करेंगे। तो कोशिश कीजिए आप लॉगिन करके रख लेना, आधा घंटे पहले या पंद्रह मिनट पहले ही लॉगिन करके रख लेना। जैसे ही क्वेश्चन पेपर आता है तो डाउनलोड कर लेना। और जिस बच्चे का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड हो जाए वो कृपा करके दोबारा क्वेश्चन पेपर डाउनलोड ना करे। तो आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने में आपको थोड़ा टाइम भी हो सकता है, शायद नौ से ऊपर भी हो जाए, बट दस से पंद्रह मिनट के अंदर अंदर आपके सभी के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड हो जाएंगे। तो ठीक है, तो पैनिक मत क्रिएट करिएगा कि मेरा क्वेश्चन पेपर डाउनलोड नहीं हो रहा, तुरंत मैसेज पे मैसेज आने लगेंगे कि क्वेश्चन पेपर डाउनलोड नहीं हो रहा। बस दस से पंद्रह मिनट की बात होगी कि आपका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड होके हो जाएगा। ठीक है, तो दस से पंद्रह मिनट बस वेट करना। और ये दिक्कत आएगी ही आएगी, जैसे आपने एडमिट कार्ड में देखा और रजिस्ट्रेशन में देखा, तो ये दिक्कत एग्ज़ाम टाइम में भी आएगी आएगी, क्योंकि एक साथ बच्चे क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करेंगे तो ये दिक्कत ज़रूर आनी है। और एक बात और, जब आप अपना ओ बी पोर्टल है वहाँ पे क्वेश्चन पेपर डाउनलोड नहीं कर पाते तो आप अपने डैशबोर्ड से क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसका लिंक अभी नहीं आया है, तो कल SOL उसका लिंक भी प्रोवाइड करवा देगा कि आपको एक सेकंड ऑप्शन दिया जा रहा है। जब आप अपने ओ बी पोर्टल से क्वेश्चन पेपर डाउनलोड नहीं कर पाते तब आप अपने स्टूडेंट डैशबोर्ड से क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हो। तो ये SOL ने पहले बता दिया है कि अगर एक आप पोर्टल पर डाउनलोड क्वेश्चन पेपर नहीं कर पाते हो तब आपको दूसरा ऑप्शन दिया जाएगा। तो इसके लिए लिंक कल जल्दी ही आपको अवेलेबल होगा और जैसे ही लिंक वो आएगा मैं आपको तुरंत उसके ऊपर वीडियो बना के बता दूंगा कि वो लिंक आ चुका है कि अब आप यहाँ से भी क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसी मॉर्निंग में वो लिंक आएगा तो मैं आपको तुरंत उसके ऊपर वीडियो बना के बता दूंगा। ठीक है, तो बस दोस्तों यही बातें थी, आपको ध्यान रखनी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना जितने भी बच्चे हैं फर्स्ट ईयर वाले, और जिसको भी जो दिक्कत हो रही है तो वो शेयर कर देना वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और जो भी दिक्कत हो एग्ज़ाम टाइम में तो आप कमेंट कर देना, मैं रिप्लाई दे दूंगा। मैं और मैं एग्ज़ाम के टाइम में आपके लिए अवेलेबल हमेशा रहूँगा। ठीक है, तो जो भी दिक्कत हो तो कमेंट कर देना। ठीक है दोस्तों, तो बस वीडियो शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को।